डीमार्ट के प्रॉफिट में 9 परसेंट की गिरावट, रेवेन्यू 12,600 करोड़ रुपए के पार। रिटेल चेन डीमार्ट की पेरेंट कंपनी एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड का चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही का प्रॉफिट 9.09 प्रतिशत घटकर 623.35 करोड़ रुपए रहा। कंपनी ने बताया कि सामान्य माल और परिधान कारोबार से कम योगदान के कारण ग्रोस मार्जिन प्रभावित हुआ। कंपनी ने बीते वित्त वर्ष की समान तिमाही में छह सौ पचासी दशमलव सात एक करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया था। कंपनी ने शेयर बाजार को बताया कि समीक्षाधीन अवधि में परिचालन से उसका राजस्व अठारह दशमलव छह छह प्रतिशत बढ़कर बारह हजार छह सौ चौबीस दशमलव तीन सात करोड़ रुपए हो गया, जो पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में दस हजार छह सौ अड़तीस दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए था। एवेन्यू सुपरमार्ट्स का जुलाई दिसंबर 2023 तिमाही का कुल व्यय अठारह दशमलव नौ सात प्रतिशत बढ़कर ग्यारह हजार आठ सौ नौ दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए रहा। कंपनी के मुख्य कार्यपालक अधिकारी सीईओ और प्रबंध निदेशक एमडी नेविल नोरोन्हा ने कहा, चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में सालाना आधार पर अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत की राजस्व वृद्धि रही। कितनी है आमदनी? सितंबर तिमाही में कंपनी की कुल आमदनी अठारह दशमलव छह एक प्रतिशत बढ़कर बारह हजार छह सौ इकसठ दशमलव दो नौ करोड़ रुपए रही। चालू वित्त वर्ष की पहली छमाही में एवेन्यू सुपरमार्ट्स का परिचालन से राजस्व चौबीस हजार चार सौ नवासी दशमलव आठ एक करोड़ रुपए और शुद्ध लाभ एक हजार दो सौ बयासी दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए रहा। आपको बता दें कि बीते शुक्रवार को एवेन्यू सुपरमार्ट के शेयर की कीमत तीन हजार नौ सौ बत्तीस दशमलव सात पाँच रुपये थी। इस शेयर की कीमत एक दिन पहले के मुकाबले एक दशमलव सात आठ परसेंट की तेजी के साथ बंद हुई।